हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप। Photoshop की सीरीज़ के क्लास टू में आपका स्वागत है। पिछली क्लास में हमने अपना खुद का वर्क प्लेस क्रिएट किया था। अगर आपने क्लास वन नहीं देखी है तो पहले जाके वो ज़रूर देखिए, उसके बाद ही ये वाली क्लास देखिएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे सबसे पहले क्रिएट न्यू बटन पे क्लिक करूँगा। एक नया खुद का टेम्पलेट क्रिएट हमने जो कल किया था उस टेम्पलेट को मैं यहाँ पे चूज़ किया था। यहाँ पे सेव्ड में हमने क्रिएट किया था ना फुल एच डी नाम का, जो पिछली क्लास में देखा था। पिछली नहीं देखी हो तो आपको नहीं पता चलेगा कैसे क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो ये मैं सिलेक्ट कर देता हूँ और क्रिएट कर देता हूँ, ओके। अभी यहाँ पे आपको सिर्फ लेयर्स दिख रहा है। आपको अगर आपने ये अपना खुद का ओन वर्क प्लेस क्रिएट नहीं किया है तो आपको यहाँ पे ढेर सारी चीज़ें, बहुत सारे ऑप्शंस दिख सकते हैं, लेकिन वो मैंने सब कुछ साफ करके रखा है। अभी सिर्फ मैंने लेयर्स को रखा है ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आए, ठीक है। आपका वो जो वर्क प्लेस है वो एकदम क्लीन और नीट एंड क्लीन रहे, ठीक है। अभी गाइज यहाँ पे आपको ये जो वाइट कलर का पोर्शन दिख रहा है ये होगा हमारा कैनवास, इसको कैनवास बोलते हैं। और ये जो है हमारा जो पैनल है उसको लेयर पैनल बोलेंगे क्योंकि यहाँ पे लेयर्स लिखा हुआ है इसलिए, ठीक है। और यहाँ पे आपको थोड़े थोड़े ऑप्शन मिल जाते हैं, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे मूव टूल लेके इसको मैं मूव कराना चाहता हूँ तो मैं इसको मूव नहीं कर पा रहा हूँ। जैसे मूव करा रहा हूँ तो ये कुछ हमेशा दिखा रहा है, ठीक है। ये कन्वर्ट टू नॉर्मल लेयर या फिर कैंसिल, दो बटन दिखा रहा है। मैं कैंसिल करता हूँ। ये क्यों दिखाता है? क्योंकि ये जो हमारा बैकग्राउंड है वो अभी लॉक्ड है, तो इस पे इस लॉक बटन पे क्लिक करूंगा तो ये हो जाएगा अनलॉक। उसके बाद हम ये देखो इस कैनवास को, इसका जो बैकग्राउंड है उसको भी हम हिला सकते हैं। ये देखो हिला पा रहे हैं ना, पहले नहीं हिला पा रहे थे क्योंकि वो लॉक था, ठीक है। इसको मैं वापस से सेट कर देता हूँ, हम्म ओके। और यहाँ पे आपको आई बटन दिख रहा है, आई बटन पे क्लिक करोगे तो आपका जो बैकग्राउंड होगा हाइड हो जाएगा, यहाँ से अनहाइड होगा। और यहाँ पे आपको लेयर जीरो है, यहाँ पे अगर आप डबल क्लिक करोगे तो इसको रीनेम दे सकते हैं, ठीक है। कुछ भी, जैसे आप बीजी दे सकते हैं, बीजी मतलब बैकग्राउंड, इसका बैकग्राउंड का शॉर्टकट में बीजी रखता हूँ, ठीक है, हो गया। तो यहाँ ऐसे रीनेम वगैरह दे सकते हो, ठीक है। अभी देखो अगर यहाँ पे राइट क्लिक करते हो तो आपको कितने ऑप्शन, ऐसे ऑप्शन आ रहे हैं। यहाँ पे नो कलर, रेड, ऑरेंज वगैरह वगैरह आपको ऑप्शन दिख रहा है, ठीक है। कहाँ पे क्लिक किया था हमने? इस रेक्टेंगल बॉक्स पे राइट क्लिक किया तो ऐसे ऑप्शन आ रहे थे। उसी जगह पे अगर ये जो रीनेम है उस पर मैं राइट क्लिक करूंगा तो देखिए कुछ अलग ही ऑप्शन आ रहे हैं और बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं, ठीक है। जैसे mark all, art board from layer, बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ अलग अलग है। यहाँ पे राइट क्लिक करते हैं वो भी अलग है, और इस रीनेम पे राइट क्लिक करते हैं तो भी ये चीज़ अलग होती है। अभी लेयर्स वर्क कैसे करता है वो दिखा देता हूँ। मान लीजिए ये एक वॉल है, ठीक है। अगर आपको समझ में ना आया तो मैं एक वॉल का इमेज ले लेता हूँ, ठीक है। ये मान लीजिए आपका वॉल है, इस वॉल पे आपने कुछ पेंट कर दिया, ठीक है। ये वॉल में लेके जाता हूँ Photoshop में, अल्टर टैब और यहाँ पे डायरेक्ट प्रेस कर दिया, ठीक है। एक नया लेयर के अंदर ये वॉल क्रिएट, वॉल हमने लगा दिया है, ठीक है। इसको मैं स्केल अप कर देता हूँ, ठीक है। ये वॉल है, वॉल पे आपने कुछ वर्क किया, कुछ मतलब काम किया आपने। जैसे मैं ब्रश टूल लेता हूँ और इस पर क्लिक करूँगा तो ये बता रहा है कि आपका जो ये जो ऑब्जेक्ट है वो स्मार्ट ऑब्जेक्ट था, तो इसको रास्टराइज इमेज करना है तो ओके कर देंगे, ठीक है। ये अभी इसको इग्नोर करेंगे, इसके बारे में अभी चर्चा नहीं करेंगे। सिंपली मैंने ब्रश टूल लिया और इस वॉल के ऊपर मैं कुछ पेंट कर रहा हूँ। ये काफ़ी कम पेंट हो रहा है क्योंकि इसकी ओपेसिटी कम है, ठीक है। मैं ज़्यादा कर देता हूँ। इस पर राइट क्लिक करता हूँ और ये, ये ब्रश टूल की साइज़ डिफाइन कर देता हूँ, थोड़ी अलग रखूँगा, ठीक है। ये देखिए मैं यहाँ पे कुछ चेंज कर रहा हूँ, कुछ लिख रहा हूँ, ठीक है। मैंने एस बी लिख दिया, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि ये एस बी और एम दोनों को अलग अलग करना है और यहाँ से मिटाना है, वॉल से मिटाना है। तो अगर आप ये समझ रहे हो कि मैं इरेज टूल से इसको मिटा सकता हूँ तो ये गलत चीज़ है, ठीक है। ऐसे नहीं मिटने वाला, ओके। इस इरेज टूल को आप अगर आप बड़ा करके इस तरह से इरेज करोगे तो इसके साथ इसका जो वॉल का टेक्सचर है वो भी रिमूव हो रहा है। तो इरेज टूल तो भूल ही जाइए, ठीक है। आप तो क्या कर सकते हैं, कंट्रोल जेड करके अंडू कर सकते हैं। जितना आप ज़्यादा कंट्रोल जेड करोगे उतना ही अंडू होता जाएगा, ठीक है। अगर आपके पास फोटोशॉप का ओल्ड वर्जन है तो ओल्ड वर्जन में कंट्रोल जेड मतलब अंडू का जो ऑप्शन था वो कुछ अलग था। उसके लिए आपको क्या शॉर्टकट की यूज़ करनी थी, control plus alt plus Z. ये अगर आप फोटोशॉप का ओल्ड वर्जन यूज़ कर रहे हो तो उसके लिए control plus alt plus Z press करना है। लेकिन मेरा जो अभी वर्जन है टू थाउजेंड ट्वेंटी टू है, यही वर्जन आपको डाउनलोड करना है तो इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, जाके चेक कीजिए, ठीक है। तो मैं कंट्रोल जेड से अंडू कर देता हूँ, ठीक है। क्योंकि क्यों मैंने किया, क्योंकि आ, मैं इस एम जो मैंने कुछ भी वर्क किया है उस वर्क को मैं हाइड या इसको मूव नहीं कर पा रहा हूँ, ठीक है। तो ठीक है, एक बार आपने वॉल पे कुछ कलर वगैरह कर दिया उसके बाद रिमूव नहीं होगा। लेकिन मैं अभी क्या कर सकता हूँ यहाँ पे गाइस, ध्यान से देखेगा, मैं वॉल के ऊपर एक ग्लास लगा दूंगा, ठीक है, ग्लास का प्लेट लगा दूंगा, ठीक है। और अभी जो भी वर्क करूंगा उस ग्लास की प्लेट के ऊपर वर्क करूंगा, ठीक है। तो क्या होगा, जैसे मैं एक नया लेयर क्रिएट किया, ठीक है। नया लेयर मतलब ये ग्लास की एक नई परत गिन लीजिए। अभी आप ग्लास पे कुछ पेंट करोगे, जैसे मैंने इसको पेंट किया, ठीक है। तो भी आप आ, मैं मूव टूल ले लेता हूँ। अभी आप ग्लास की प्लेट को तो मूव कर सकते हो, है ना, वॉल तो वॉल को तो आपको मूव करने की जरूरत नहीं है, लेकिन आपने ये जो क्रिएट किया वो ग्लास के ऊपर क्रिएट किया। तो अभी देखिए इस ग्लास के लेयर को मैं चाहूँ तो ये मैं मूव कर सकता हूँ, इस ग्लास को मैं चाहूँ तो इसको हाइड भी कर सकता हूँ यहाँ से हाइड बटन से। तो लेयर का मतलब ये होता है। अभी आपने ग्लास की दूसरी लेयर और एक ऐड कर दी और इसमें आपने कुछ और ऐड कर दिया, यहाँ पे एफ कर दिया, ओके, तो क्या हुआ, ये लेयर टू मतलब दूसरी ग्लास की लेयर टू, और एम को भी अभी मैं हिला पा रहा हूँ, और ये जो लेयर टू है उसका जो उसके अंदर हमने एफ क्रिएट किया था उसको भी हिला पा रहा हूँ। तो इससे हमारा काफ़ी काम आसान हो गया। ओके, और मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक थोड़ा सा साइज बढ़ा देता हूँ और इस ब्रश का कलर है मैं यहाँ से चेंज कर देता हूँ, जैसे मैंने कर दिया रेड। ओके, और यहाँ पे मैं ओ बना देता हूँ। सॉरी, मैंने क्या किया, लेयर टू के अंदर ही ओ बना दिया, तो ये दोनों मिक्स हो गया, ये देख रहे हैं। तो ऐसा नहीं करना था मुझे, कंट्रोल जेड कर देता हूँ, नया लेयर ऐड करूँगा, उसके बाद मैं ओ मतलब जो भी कुछ क्रिएट करना है वो करूँगा। मैंने इस तरह से क्रिएट कर दिया। तो अभी गाइस ध्यान से देखिएगा, मैंने लेयर थ्री पे ये क्रिएट किया था, अभी इसको मैं अलग सेपरेट कर सकता हूँ। अभी लेयर थ्री यहाँ पे इसकी जो पोजीशन है वो अलग अलग है, ठीक है। ये जो रेड कलर है इसको मुझे एफ के नीचे लाना है, तो लेयर थ्री को मैं लेयर टू के नीचे ले जाऊंगा, क्लिक करके इस तरह से ड्रैग करूंगा, तो लेयर थ्री ये नीचे छुप गया है, है ना। और लेयर थ्री को सबसे नीचे डाल दूंगा तो ये एम के पीछे भी चला गया है, ये ऊपर आ गया, सबसे ऊपर आएगा तो सबसे ऊपर दिखेगा, ठीक है। और ये ये जो फोटो है उसके पीछे ला दूंगा तो फोटो तो पूरा बड़ा है तो पूरा फोटो के नीचे ढक जाएगा, है ना। तो आपको इस तरह से भी आप इसको ध्यान में रखिए कि ये एक दीवार है और दीवार के ऊपर हम एक ग्लास की लेयर, ग्लास की प्लेट्स लगा रहे हैं, तो इससे आपको समझने में आसानी रहेगी। ओके, तो बस लेयर को इतना अगर आप समझ सकते हैं, ये पूरा बेसिक है, ठीक है। ये बेसिक कॉन्सेप्ट आपका मैंने कर दिया है क्लियर। अभी आपको लेयर्स में कुछ प्रॉब्लम इतना ज़्यादा नहीं आएगी जब मैं समझाऊंगा तब, क्योंकि मैंने बेसिक क्लियर कर दिया है। अभी बारी आती है सिलेक्शन टूल की। तो सिलेक्शन टूल को इस्तेमाल करने से पहले सभी लेयर्स पे सिलेक्ट करके डिलीट कर देता हूँ। इसमें और एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, क्या अगर आप सब लेयर को सिलेक्ट करके डिलीट करने जाओगे, हाँ डिलीट बटन दबाओगे, डिलीट बटन दबा रहा हूँ लेकिन डिलीट नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि कम से कम एक लेयर तो होना ही चाहिए। तो एक को छोड़ के बाकी के सारे डिलीट कर देता हूँ। डिलीट हो गया, डिलीट, ठीक है। इसको डिलीट करना चाहूँगा तो नहीं होगा, क्यों? क्योंकि एक तो लेयर चाहिए। अगर मुझे इसको डिलीट ही करना है तो मैं एक नया लेयर ऐड करूँगा, लेयर वन, और इस बार मैं बीजी को डिलीट करूँगा तो ये हो गया, क्योंकि मिनिमम एक लेयर चाहिए होता है। अभी ये जो लेयर वन है ये पूरा का पूरा ट्रांसपेरेंट है, ठीक है, इसके अंदर कोई कलर वगैरह नहीं है। अगर आपको कलर डालना है तो क्या करेंगे, पेंट बकेट टूल लेंगे और यहाँ पे कलर चूज करेंगे, ओके कर देंगे। ये मैंने कलर दिया, डाल दिया वायलेट। उसके बाद यहाँ लेयर टू पे जाएंगे, दूसरा कोई कलर डाल दिया रेड कलर, ठीक है। तीसरा एक मैं लेयर क्रिएट करता हूँ, डाल दिया ग्रीन, ठीक है। तो जो लेयर जो भी लेयर सबसे ऊपर होगा वो वाला कलर दिखेगा, ठीक है, सिंपल बात है। अभी लेयर वन को मैं सिलेक्ट रखता हूँ और इरेज टूल लेके थोड़ा इरेज करूँगा। इरेज कर रहा हूँ तो क्या दिख रहा है, ये तो इरेज हो गया, इसके नीचे वाला लेयर टू का जो कलर है वो दिख रहा है, ठीक है। तो इसको मैं इतना पोर्शन इरेज कर देता हूँ, मैंने ये भी इरेज टूल लेके रखा है, ठीक है। और लेयर टू पे आ जाता हूँ, लेयर टू को भी इरेज करूँगा, तो इसको भी मैं इरेज करूँगा तो कौन सा लेयर दिखेगा, लेयर थ्री दिखेगा, ठीक है। अभी लेयर थ्री को मैं इरेज करूँगा तो क्या दिखेगा, पूरा ट्रांसपेरेंट दिखेगा, ठीक है, क्योंकि अभी लास्ट में तो कुछ है ही नहीं, लास्ट में ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड है इस तरह का, तो ये इस तरह से वर्क करता है, ठीक है। पहला ग्लास, ये पहले हमने कौन सा जामुनी ग्लास फोड़ा, उसके बाद रेड कलर का फोड़ा, उसके बाद ग्रीन कलर का फोड़ दिया, ठीक है। और लास्ट में हमें बैकग्राउंड दिख रहा है, इस तरह से भी आप देख सकते हैं। तो अभी आप क्या कर सकते हैं, लेयर टू को अगर ऊपर लाएंगे तो क्या होगा, रेड कलर का था वो दब गया, इसको नीचे ले जा देता हूँ, ठीक है। अभी और सबसे मेन चीज़ है वो अभी ध्यान ध्यान से देखिए, ठीक है। मुझे ये जो रेड कलर का लेयर है उसके ऊपर कुछ अप्लाई करना है, ठीक है। तो मैं ब्रश टूल ले लिया, इसका कलर मैं ब्लैक कर देता हूँ और यहाँ पे अप्लाई करना हूँ, ठीक है। यहाँ पे अप्लाई नहीं हो रहा है, मैं देखो क्लिक करके मैं अप्लाई भी कर रहा हूँ, नहीं कर पा रहा हूँ। क्यों? क्योंकि अभी हमने कौन सा लेयर सिलेक्ट करके रखा है, लेयर थ्री सिलेक्ट करके रखा है। लेयर थ्री कौन सा है, ग्रीन वाला। तो अभी ग्रीन में जाऊंगा तभी ये क्रिएट होगा, ठीक है। उसके बाद अगर मैं लेयर टू पे सिलेक्ट रखूंगा तो क्या होगा, इस पे नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ लेयर टू के अंदर ही ये होगा, है ना, ओके। ये लेयर टू पे हो रहा है। उसके बाद लेयर वन जो है सबसे ऊपर है, ठीक है, तो इसमें लेयर वन पे होगा, ऊपर वाले में तो सब में होगा, ठीक है, क्योंकि ऊपर वाला ग्लास का परत है तो ऊपर तो आप कुछ भी क्रिएट कर सकते हो, सब दिखेगा, ठीक है। इस तरह से वर्क करना है। वापस से सब डिलीट कर देता हूँ, एक नया लेयर ऐड कर देता हूँ, ये सब डिलीट कर देता हूँ, ओके। तो जिस भी लेयर पे वो आपको वर्क करना है वो लेयर सिलेक्ट होना चाहिए, ओके। अभी बारी आती है सिलेक्शन टूल की। ये सिलेक्शन टूल है, रेक्टेंगल मर्की टूल बोलते हैं इसको। अगर ये आपको नहीं दिख रहा है तो यहाँ पे जाके आप राइट क्लिक कीजिएगा तो आपको यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन मिल जाएगा। इसका जो शॉर्टकट की है वो है एम। कीबोर्ड पे एम प्रेस कर, अगर आपने मूव टूल है और आप जैसे कीबोर्ड पे एम प्रेस करोगे तो आपके पास ये मर्की टूल का सिलेक्शन टूल आ जाएगा, ठीक है।
यहाँ पे आपको अलग अलग ऑप्शन दिख रहे होंगे। तो सबसे पहले न्यू सिलेक्शन, मतलब एक सिलेक्ट किया, उसके बाद दूसरी जगह पे आपने सिलेक्ट किया तो ये पहला वाला चला जाएगा, नया क्रिएट हो जाएगा। ये क्या है, ये होता है एड टू सिलेक्शन, मतलब ये जो जो ये तो मैंने क्रिएट किया, यहाँ पे मैंने दूसरा क्रिएट किया तो दोनों सिलेक्शन रहेगा, और एक क्रिएट करूंगा तो ये भी इसका सिलेक्शन रहा, ठीक है। हाँ, और सबसे पहले तो ये मैं दिखा देता हूँ सिलेक्शन होता क्या है। जैसे मैंने एक नया क्रिएट करता हूँ, इतना सिलेक्शन क्रिएट किया तो अभी जो इतना पोर्शन है ना वो ही एक्टिवेट रहेगा आपका। जो भी कुछ काम करूँगा सिर्फ इस, इस ये जो रेक्टेंगल है उस पर ही वर्क होगा, जैसे, ठीक है। और ब्रश टूल यहाँ पे क्रिएट करने की कोशिश कर रहा हूँ, नहीं कर पा रहा हूँ, क्यों? क्योंकि हम सिलेक्शन के बाहर क्रिएट कर रहे हैं। जैसे मैं सिलेक्शन के अंदर जाके कर रहा हूँ तो इस पोर्शन जितना एक्टिवेटेड पोर्शन है उसमें ही सिर्फ क्रिएट होगा, ठीक है। और मैं यहाँ पे न्यू सिलेक्शन क्रिएट करता हूँ तो क्या होगा, इस पे ही सिर्फ वर्क होगा, ठीक है, जितना एक्टिवेट पोर्शन है उसमें ही। इसमें भी नहीं होगा, क्यों? क्योंकि अभी ये एक्टिवेटेड नहीं रहा इसलिए, ठीक है। तो कंट्रोल जेड सब मैंने अंडू कर दिया। अभी सिलेक्शन को अगर आपको निकालना है तो आपको कीबोर्ड पे कंट्रोल डी प्रेस करना है, ठीक है। इसका मीनिंग हुआ डी सिलेक्ट, ओके। या फिर आप इस तरह से सिलेक्शन क्रिएट करके यहाँ पे राइट क्लिक करके भी डी सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अभी ये ऑप्शन देख लेते हैं, ये न्यू सिलेक्शन होता है। अगर हम ऐड करते हैं तो आपको ये देखिए यहाँ पे बाजू में प्लस की निशानी भी दिख रही होगी, मतलब ये जितने भी चाहे उतने ऐड करते जाओ, ये एडिशन होता जाएगा इसका। उसके बाद है सब्ट्रैक्ट, इसमें क्या होगा, देखो आपको यहाँ पे माइनस का बटन भी दिखेगा, है ना। तो इसका मतलब जहाँ पे भी क्रिएट करोगे वो जो सिलेक्शन पोर्शन है वो हटा देगा, ठीक है। ये देखो रिमूव कर रहा है इस तरह से, ठीक है। और उसके बाद है इंटरसेक्ट विथ सिलेक्शन, इसमें क्या होगा, आप जो भी नया, इसमें क्या होगा, क्रॉस का निशान दिखेगा। आप जो भी कुछ नया क्रिएट कर रहे हैं और जो पुराना क्रिएट की, आ, किया गया जो सिलेक्शन है उन दोनों में जो भी कॉम्बिन कॉमन चीज़ होगा वो सिलेक्ट रहेगा। जैसे यहाँ पे मैंने रेक्टेंगल किया तो इन दोनों में से जो भी कॉमन पार्ट था वो सिलेक्ट रहा, ठीक है। अभी इतने पार्ट में आप जो भी चाहे वो चीज़ कर सकते हैं, जैसे जैसे ब्रश हो गया, ओके। अभी देखिए मैं कुछ क्रिएट कर रहा हूँ तो क्या बता रहा है कि आपने कोई भी एक लेयर सिलेक्ट नहीं किया, ठीक है। तो आपको लेयर सिलेक्ट करना काफ़ी ज़रूरी है। तो मैंने लेयर फोर में अभी एक ही लेयर है और एक ही लेयर में मैं सिलेक्ट कर देता हूँ। इस लेयर को सिलेक्ट करना काफ़ी ज़रूरी है। उसके बाद आप कुछ वर्क कर सकते हैं, ठीक है। इतना सिलेक्शन पोर्शन में आपका वर्क हुआ है, ठीक है।
कंट्रोल जेड, और देखिए अभी मैं यहाँ पे राइट क्लिक कर रहा हूँ तो देखिए ये सारा could not move selection, ठीक है। तो इस पर मुझे राइट क्लिक करके ऑप्शन लाना है, तो क्या करूँगा, वापस से इसी टूल को सिलेक्ट करूँगा, उसके बाद राइट क्लिक करूँगा तो ये मुझे सारे ऑप्शन दिखेंगे, ठीक है। तो सिलेक्ट टूल का यूज़ करें तो सिलेक्ट टूल वापस से सिलेक्ट करके ही इस पर राइट क्लिक कीजिए, तभी ये सारे ऑप्शन दिखेंगे। जैसे यहाँ पे डिसलेक्ट करना है तो डी डिसलेक्ट बटन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे फेदर दिख रहा है, फेदर कितना है, जीरो पिक्सल, ठीक है। ये फेदर का दिखा देता हूँ, जीरो पिक्सल में मैं एक क्रिएट करता हूँ, पेंट बकेट टूल लेके कोई भी एक कलर अप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। और कंट्रोल डी प्रेस करूँगा तो ये देखिए, अल्टर प्रेस करके इसको जूम इन करता हूँ तो इसका जो कॉर्नर है, बॉर्डर एकदम शार्प दिख रही है ना। अभी क्या करूँ, सिलेक्शन टूल ले रहा हूँ, जो फेदर है फेदर में टेन कर देता हूँ, एंटर करता हूँ, ठीक है। और रेक्टेंगल क्रिएट कर रहा हूँ तो ये थोड़ा सा आपको कर्व दिख रहा होगा, है ना, यहाँ पे कर्व दिख रहा है। ये कर्व का मतलब क्या है कि आपका जो जो भी आप इसमें कुछ अप्लाई करोगे, जैसे मैंने पेंट बकेट टूल लिया, दूसरा कलर ले लेता हूँ पिंक कलर, यहाँ पे अप्लाई किया, ठीक है। और कंट्रोल डी प्रेस करूंगा डी सिलेक्ट के लिए, तो ये देखिए ये जो कलर है वो फेड हो रहा है, ओके। जितना ज़्यादा आप फेदर बढ़ाओगे उतना ज़्यादा फेड फेड होगा, ठीक है। इसको मैं हंड्रेड कर देता हूँ और रेक्टेंगल क्रिएट करता हूँ, थोड़ा बड़ा करता हूँ, ठीक है। तो ये थोड़ा राउंड टाइप ही बन रहा है ना, ओके। यहाँ पे न्यू सिलेक्शन कर देता हूँ, कोई अलग कलर दे देता हूँ, ठीक है। तो ये कुछ ज़्यादा ही फेड हो रहा है, ठीक है। अभी इन सभी को मैं हाँ क्लियर कर देता हूँ, इस लेयर को डिलीट कर देता हूँ। पहले तो इस सेक्शन को डिलीट कर कंट्रोल डी प्रेस करके सब डिसलेक्ट कर देता हूँ, ओके। हम्म अभी यहाँ पे क्या ये जो ऑप्शन है वो मुझे क्या करना पड़ता है, बार बार हमें देखना पड़ता है कि मुझे एड सेक्शन चाहिए या फिर सब्ट्रैक्ट चाहिए, ठीक है। तो इसका शॉर्टकट की क्या होता है, अगर आप सिंपल नॉर्मल सिलेक्ट करोगे, इसका फेदर मैं जीरो कर देता हूँ वापस से, ओके। आप नॉर्मल करोगे तो न्यू न्यू सिलेक्ट होता जाएगा। अगर आप शिफ्ट होल्ड करके रखोगे तो देखिए मेरे पास प्लस की निशानी आ गई, जैसे मैं शिफ्ट प्रेस करता हूँ तो, ठीक है। तो शिफ्ट होल्ड करके आप यहाँ पे क्रिएट करते जाओगे तो नया नया क्रिएट होता जाएगा, ठीक है। अगर आपको सब्ट्रैक्ट करना है तो क्या आप प्रेस करेंगे, अल्टर प्रेस करेंगे, ठीक है। अल्टर से माइनस का निशान आ जाएगा और ये सब्ट्रैक्ट होता जाएगा, रिमूव होता जाएगा, ये देखिए इस तरह से, ठीक है। और आप कंट्रोल पर शिफ्ट होल्ड करके रखोगे तो क्या हो जाएगा, ये सिलेक्ट हो जाएगा, इंटरसेक्ट, जो भी कॉमन होगा उतना रहेगा, ठीक है। तो ये देख लीजिए, शिफ्ट से ऐड वाला आ जाएगा, अल्टर से माइनस वाला, सब्ट्रैक्ट वाला और अल्टर प्लस शिफ्ट होल्ड कर से ये आ जाएगा इंटरसेक्ट वाला, ठीक है। तो इसका शॉर्टकट कीज है और ये फेदर था, ठीक है। और यहाँ पे स्टाइल से फिक्स रेशियो साइज ये दिखा देता हूँ, ठीक है। और अभी ये स्टाइल में क्या है, नॉर्मल है। अगर मैं नॉर्मल मो नॉर्मल मतलब ये फ्री स्टाइल है, आप जितना चाहे उतना मर्जी का ये क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे फिक्स रेशियो कर देता हूँ, जैसे विड्थ में इसका कर देता हूँ हाँ वन, इसका सॉरी इसको वन कर देता हूँ और इसकी हाइट में कर देता हूँ टू, तो वन जम टू का एस्पेक्ट रेशियो बनेगा, ठीक है। जैसे मैं क्लिक कर रहा हूँ तो ये देखिए वन जम टू का ये एस्पेक्ट रेशियो यहाँ पे बन रहा है। विड्थ इसकी वन होगी तो टू होगी, मतलब ये एस्पेक्ट रेशियो इसका इतना रहेगा, ठीक है। आप चाहे तो जितना भी छोटा बड़ा कर सकते हैं, लेकिन इसका एस्पेक्ट रेशियो सेम रहेगा, ठीक है, इसकी मात्रा सेम रहेगी। अगर मैं आ, हर बार रेक्टेंगल ही क्रिएट करना चाहता हूँ तो इस पर हाइट और विड्थ दोनों का जो एस्पेक्ट रेशियो वन वन मतलब स्क्वायर वाला रखूँगा। तो अभी आप कैसा भी क्रिएट करना चाहोगे तो ये स्क्वायर ही होगा, इसका एस्पेक्ट रेशियो डिफाइन होगा इसलिए, ठीक है। इस तरह से इसकी विड्थ में थ्री कर देता हूँ, अभी क्रिएट करूँगा तो ये इस तरह से ही इसके एस्पेक्ट रेशियो में ही क्रिएट होगा थ्री जम वन के, ठीक है। इसके बाद है फिक्स्ड साइज। फिक्स्ड साइज मतलब एक ही फिक्स साइज रहेगी। यहाँ पे आपको क्लिक करोगे तो चौंसठ बाई चौंसठ पिक्सल का ही एक रेक्टेंगल क्रिएट होगा। इसको आपको अगर बढ़ाना है फाइव हंड्रेड कर देना है, उसके बाद क्लिक करोगे तो five hundred by sixty four pixel का ही आपका सिलेक्शन क्रिएट होगा, ठीक है। तो ये फिक्स्ड साइज हो गई। आपको क्या रखना है, नॉर्मली रखना है, जैसे जैसे ज़रूरत हो ऐसे आप चेंज कर सकते हैं। मैं नॉर्मली रखूँगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा Selection Tool. अभी Selection Tool के इस्तेमाल करके कुछ अलग करते हैं। जैसे मैं एक अपना इमेज ओपन करूँगा तो मैं ओपन में जाऊँगा, ठीक है, डेस्कटॉप में आ जाता हूँ, ये वाली इमेज उठा लेता हूँ, ओपन कर देता हूँ, ठीक है। अभी क्या करूँगा, सबसे पहले नया लेयर ऐड करना ज़रूरी है, तो नया लेयर ऐड कर दिया, ठीक है। इसके ऊपर देखें नया लेयर आ गया। अभी मैं एक सिलेक्शन टूल पे राइट क्लिक करता हूँ और इक्लिप्स क्रिएट करूँगा, ठीक है। और इक्लिप्स मैंने इस तरह से क्रिएट कर दिया, ओके। अभी इसके ऊपर मैं ब्लैक कलर अप्लाई करूँगा, सॉरी वापस इक्लिप्स क्रिएट किया, बकेट टूल ले लेता हूँ, यहाँ पे अप्लाई किया, ये ब्लैक कलर का आ गया, ओके। लेकिन मुझे इस पे ब्लैक नहीं, इसके राउंड के अलावा जो भी एरिया है वहाँ पे मुझे ब्लैक कलर करना था, तो उसके लिए मैं वापस से कंट्रोल जेड प्रेस करूँगा, कंट्रोल डी करके डी सिलेक्ट कर देता हूँ, वापस से क्रिएट इक्लिप्स मैंने क्रिएट किया।
राइट क्लिक करूंगा यहाँ पे और यहाँ पे इन सिलेक्ट इनवर्स कर दूंगा, मतलब इतना पोर्शन सिलेक्ट है, सिलेक्ट इनवर्स मतलब इसके अलावा जो भी पोर्शन होगा वो सिलेक्ट हो जाएगा। तो सिलेक्ट इनवर्स किया तो इसके अलावा बाकी का पोर्शन सिलेक्ट हो गया, ठीक है। मैं ब्रश टूल से थोड़ा सा दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ब्रश टूल जहाँ जहाँ पे काम कर रहा है उतना पोर्शन सिलेक्ट हुआ है और बीच वाला डिसिलेक्ट रहा है, ठीक है। कंट्रोल जेड, ओके। और मैं बकेट टूल लेके ये ब्लैक कलर या कुछ भी कलर आप ऐड कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे भी एक शॉर्टकट की है, मैं कंट्रोल जेड करता हूँ, ठीक है। अगर आपको अल्टर बैक प्रेस करोगे तो भी ये ये वाला जो कलर है फ्रंट वाला कलर वो अप्लाई हो जाएगा। अगर आप कंट्रोल प्लस बैक प्रेस करोगे तो इसके नीचे वाला जो कलर होगा वो अप्लाई हो जाएगा कंट्रोल बैक स्पेस क्रिएट करने से। अगर आप इसका कलर चेंज करना चाहते हो, जैसे मैं कर देता हूँ ब्लू और नीचे वाला रखूँगा मैं ये गोल्डन, ठीक है। अभी देखिए अल्टर प्लस बैक स्पेस दबाया तो ये ऊपर वाला कलर अप्लाई हो गया, कंट्रोल प्लस बैक स्पेस दबाया तो ये नीचे वाला कलर यहाँ पे अप्लाई हो गया। नया लेयर ऐड कर दिया, इक्लिप्स सिलेक्शन टूल लिया, यहाँ पे मैंने क्रिएट किया। अभी यहाँ पे राइट क्लिक करके यहाँ से भी आप फेदर वगैरह चेंज कर सकते हो। यहाँ पे मैं कर देता हूँ फिफ्टी पिक्सल और ओके कर देता हूँ, ओके कर दिया, राइट क्लिक फेदर, ओके। ये फाइव जीरो टू इतना ज़्यादा पिक्सल नहीं कर सकते आप, दो सौ से कम ही रख सकते हैं, या फिफ्टी सिर्फ रखूँगा और ओके कर देता हूँ, ठीक है। और हाँ, राइट क्लिक करके इन्वर्स भी करना ज़रूरी है, इसको मैं सिलेक्ट इन्वर्स कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे कलर अप्लाई करूँगा तो क्या हुआ, आपको फेदर दिख रहा है ना। आप ज़्यादा फेदर भी कर सकते हैं, टू हंड्रेड कर देता हूँ, ओके कर देता हूँ, फेदर किया, ठीक है। उसके बाद मैं क्या करूँगा, कंट्रोल डी प्रेस करूँगा तो सब डी सिलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो लेयर टू हमने ऐसा क्रिएट किया, ये देखिए। अभी इसमें इसमें आप और क्या चेंजेस कर सकते हैं, लेयर टू है उसका ओपेसिटी आप कम कर सकते हो, इसका ओपेसिटी का ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखेगा, ठीक है। ये लेयर टू सिलेक्ट किया, इसकी ओपेसिटी में चेंज कम कर दूंगा तो क्या होगा, इसकी ओपेसिटी कम हो जाएगी, इसका इफेक्ट कम होता जाएगा इस तरह से, ठीक है।
और क्या कर सकते हैं, लेयर टू को सिलेक्ट कर सकते हैं और मूव टूल ले लेंगे। इसके बाद कंट्रोल टी प्रेस करेंगे। क्या करेंगे, कंट्रोल टी, और यहाँ पे इसको बढ़ाएंगे, अल्टर प्रेस करके इसको बढ़ाएंगे, ठीक है। ये छोटा हो रहा था, इसको थोड़ा सा बड़ा कर सकते हैं। इस तरह से भी आप चेंज कर सकते हैं और सबमिट कर देंगे। ओके, तो ये देखिए आपने थोड़ा सा अलग इफेक्ट दे दिया है ना। तो बस आज के इस पार्ट में इतना ही जानेंगे, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Thanks for watching.